राम राम, मैं गौरव कुमार आपका पिक चैनल पे स्वागत करता हूँ। मैं लाइव आ चुका हूँ और आज हम लोग बात करेंगे Jio financial लिमिटेड शेयर के बारे में कि Jio financial लिमिटेड शेयर का चार्ट क्या कह रहा है, क्या इसमें संभावनाएँ हैं, ये कब तक अप ट्रेंड में आ सकता है। ऐसा तो नहीं है कि अन्य शेयरों की तरह आप लोग इसमें भी फंसेंगे। कुछ लोग पैनिक हो रहे हैं कि हम लोगों ने बहुत हायर लेवल पे बाई कर लिया है, ये कब चलेगा। तो ये चीज़ें होती रहती है। अच्छे शेयर भी कुछ दिन के लिए पॉज लेते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि मतलब वो थोड़ा चलने में परेशानियां दिखाते हैं। तो वहीं हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि ऐसे कौन से ऐसे लेवल रहेंगे जहां से Jio financial में तेज़ी देखने को मिलेगी और ऐसे आप लोग उसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो हम लोग चलते हैं Jio financial लिमिटेड के चार्ट पे। ये चार्ट इसका क्या इंडिकेशन दे रहा है, तब तक आप लोग भी चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें और साथ साथ लाइव सेशन और टेलीग्राम भी अवश्य ज्वाइन करें, जिससे कि आपको काफ़ी मदद मिलेगी। मेंबरशिप ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ अतिरिक्त सुविधाओं का लाभ मिलेगा, उसके बारे में डिटेल आपको टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं या कमेंट सेक्शन में। यह है Jio financial का चार्ट, एक अच्छी तेज़ी बनी थी। ये वाला जो इलाका था, मतलब लिस्टिंग के बाद अच्छी तेज़ी लगभग 400 के आसपास तक गया शेयर, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है और ये लगभग करेक्ट होकर के आ जाता है 300 के आसपास। और जो लोग बहुत पुराने दिनों से जुड़े होंगे चैनल से, उन लोगों को ये बताया गया था कि इसके बाद थोड़ा प्रॉफिट प्रॉफिट बुक कर लीजिए, नहीं बुक करना चाहते तो ये फिर भी तीन सौ, तीन सौ बीस बीस के आसपास तक फाइनेंशियल शेयर का, Jio financial share आ सकता है। तो उस समय जिन लोगों ने भरोसा किया होगा उसके अकॉर्डिंग अपना उन्होंने डिसीजन लिया होगा। जो लोग नहीं लिए होंगे, नहीं किए होंगे, भाई वो लोग अपने हिसाब से झेल रहे होंगे। अभी क्या करना, अभी बिल्कुल जिन्हें लॉन्ग टर्म के लिए लेना है ये बिल्कुल बाई है, आराम आराम से इसमें अपनी पोजीशन बनाते रहें धीरे धीरे। बट ये नहीं कि आप आज ही कल ही जब भी आप इस वीडियो को देखें बस तुरंत गए कूद करके बाई कर लिए, इस प्रकार वाला यह शेयर नहीं है। थोड़ा लंबे समय के लिए, 3 से 5 साल के लिए आपका व्यू हो तब आप Jio financial में एंट्री करिए शांतिपूर्वक। और हाँ, स्विंग ट्रेड या ट्रेडिंग वाले भैया लोग, जब वो लोग चाहते हैं नहीं यार हम लोग बस ट्रेडिंग करेंगे, तो ट्रेडिंग वाले भैया लोग 360 के ऊपर जब ये निकलता है तो बाई करेंगे 400 के टारगेट के लिए। स्टॉप लॉस रखेंगे 350 रुपये का। अभी कुछ नहीं करना है शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए आप हर लेवल पे धीरे धीरे छोटी छोटी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए। धन्यवाद। राम राम।